किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, जो मेरी सितंबर माह में अमरूदकीकटिंग पर वीडियो है 260 नंबर, वह वीडियो इतनी पसंद की गई कि मैं तो ताज्जुब में हो गया। आपसे एक दिल की बात करता हूँ, मुझे आज तक ये पता नहीं चला कि मेरे किसान भाइयों को मेरी कौन सी वीडियो अधिक पसंद आती है। जिसे मैं सोचता हूँ ये बहुत ज्ञानवर्धक वीडियो है, ये पसंद आएगी, वो बहुत कम शुरू में चलती है, और जिसे मैं सोचता हूँ ये बड़ी साधारण सी वीडियो है, वो बहुत अधिक चलती है। चलिए, आपसे भी मैं कुछ सीख रहा हूँ। कुछ किसान भाइयों ने फिर सवाल किए हैं अमरूदकीकटिंग के बारे में। जो मेरी ये 260 नंबर की वीडियो थी, उसमें मैंने सितंबर माह में amrood ki kheti के बारे में बताया था और ये बताया था कि डेढ़ वर्ष तक के पौधे जिनके हों वो उसकी कटिंग किस प्रकार करें। आज हम बात करते हैं, कुछ भाइयों ने सवाल किए हैं कि मेरे पौधे अब दो वर्ष के हो गए हैं, अब मुझे कटिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। किसान साथियों, यहाँ फिर मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि जो पौधा दो वर्ष का हो चुका है, ये जो मेरे पास पौधा खड़ा है, ये देखिए, ये पौधा लगभग दो वर्ष दो माह का हो चुका है। इस बाग में मेरे जो ये तीन लाइन थी, इस बाग में मेरे पिछले साल विल्ट आया था और उस विल्ट के कारण मुझे पौधे संभालने में थोड़ा वक्त लग गया। तो कुछ पौधों पर मैंने फल नहीं लिया, जैसे ये पौधा है, इस पर इस समय एक भी फल नहीं है और ये मानिए कि ये दो साल का पौधा है। अब इसकी ग्रोथ देखिए आप, कितनी बड़ी बड़ी डंडी हो गई है, देखिए मेरे से भी ऊपर है, कितना बड़ा पौधा है ये। और ये डिस्टेंस 10 बाई 10 पर है। अगर आप अब इस पौधे को देखिए जिसकी मैंने कटिंग की थी और आपको पिछली वीडियो में बताया था, और यहाँ से डिस्टेंस जो है ना, अगर मैं ये हाथ फैलाता हूँ तो केवल इतनी पड़ती है। जब इसकी ग्रोथ होगी तो ये पौधा यहाँ तक आएगा और अगर मैं इसे ऐसा ही छोड़ दूँ तो ये दोनों आपस में बहुत अधिक मिल जाएंगे और ये पौधा फिर समझिए कि जैसे हम 20 बाई 20 पर लगाते हैं उतना बड़ा पौधा हो जाएगा। चूँकि पौधा 10 बाई 10 पर है इसलिए हमें इसकी कटिंग करनी पड़ेगी। अब जिन भाइयों के दो वर्ष के पौधे इस समय हो चुके हैं या समझिए और उन पर फल नहीं है, उन्होंने फल नहीं लिया, पहले पौधे मजबूत किए हैं, ये ध्यान रखना है। जो मैं ये अब बातें बता रहा हूँ उनको ध्यान में रखकर आपको कार्य करने हैं। बात नंबर एक, क्या अभी आपने उन पर फल ले रखे हैं?
नंबर दो, क्या आपके पौधे की उम्र दो से सवा दो वर्ष के बीच में है? नंबर तीन, आपकी दूरी क्या है? और नंबर चार, आप बरसात की फसल लेना चाहते हैं या सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं? ये बहुत ज़रूरी आपको ध्यान रखना है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आपको बताऊंगा कटिंग कब करनी है। सबसे महत्वपूर्ण इन चारों बातों में है कि आपको फसल कब लेनी है। हम ये मानकर चलते हैं कि आपका पौधा दो वर्ष का हो चुका है, तो आपको कौन सी फसल लेनी है ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो दूरी है आपकी 10 बाई 10 है, 12 बाई 12 है, 15 बाई 15 है, उसके अनुसार कितनी कटिंग करनी है ये मैं आपको पहली वीडियो में बता चुका हूँ। आज विषय केवल इतना है कि हम कटिंग करें तो कब करें, जबकि हमारा पौधा दो वर्ष का हो चुका है। शुरू करते हैं। किसान साथियों, आपको याद होगा कि मैंने एक सीरीज शुरू की है जैविक बागवानी। जैविक बागवानी का भाग एक, <clears throat> क्या तैयारी करें, भाग एक आप देख चुके हैं और भाग दो आपको कल या परसों मिल जाएगा। भाग दो में मैं एक ऐसी बात करूंगा कि जो आपने अब तक बहुत थोड़ी सुनी होगी, लेकिन उसके क्या कारण हैं और क्या महत्ता है उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा होगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बायो एजेंट्स की। जैविक खेती में बायो एजेंट्स क्या कार्य करते हैं ये सबको पता है, लेकिन हमें बायो एजेंट खरीदते समय क्या सावधानी रखनी चाहिए और कितना उनका प्रयोग करना चाहिए और किस प्रकार प्रयोग करना चाहिए, कैसे मल्टीप्लाई करना चाहिए, ये मैं बताऊंगा आपको इस कटिंग की वीडियो के बाद में। इसलिए देखना न भूलें मेरे चैनल को, जिसमें हम जैविक बागवानी के बारे में विस्तार से सभी चीज़ें एक एक कर बताएंगे। चलिए अब बात करते हैं कटिंग की। किसान साथियों, इस पौधे को फिर एक बार देखिए कितनी बड़ी डंडी हो गई है। ये अगर देखो तो कम से कम भी पाँच, चार, चार से पाँच फुट की डंडी होगी इसकी। अगर आप ध्यान से देखो तो स्ट्रक्चर इसका कितना मजबूत है। ये देखिए, कैनोपी बनाई है मैंने यहाँ से, कितनी अच्छी कैनोपी बनी है। चार शाखाएं मैंने छोड़ी थी, एक दो तीन चार, तीन दिशाओं में थी यहाँ से, फिर यहाँ से कटिंग की थी, एक दो तीन, फिर यहाँ से कटिंग की थी, एक दो तीन। देखिए कितनी सुंदर कैनोपी बनी है अगर आप इस पौधे को चारों ओर से देखें तो। ये एल फोर्टी नाइन का पौधा है। किसान साथियों, अब जो मैं बताने जा रहा हूं उस बात को बहुत ध्यान से सुनिए।
आपको एक निर्णय लेना है कि आपको फसल बरसात की लेनी है या सर्दियों की लेनी है। हम ये मानकर चलते हैं कि जिन भाइयों को बरसात की फसल लेनी है उनको इसकी कटिंग नहीं करनी है, उनको इसकी कटिंग फरवरी में करनी है। 15 फरवरी तक इसकी कटिंग होनी है, यानी कि आप फरवरी के दूसरे हफ्ते में इसकी कटिंग करिए और कटिंग की गहराई इस बात पर निर्भर करेगी कि आपके पौधे कितनी दूरी पर हैं। ये हुई पहली बात अगर आप बरसात की फसल ले रहे हैं। दूसरी बात, फसल लेने से पहले आप जनवरी से इसका पानी बिल्कुल बंद कर देंगे और इसके चारों ओर आप खोरा लगाएंगे। जनवरी में जो मैंने बताया था कि खोरा लगाएंगे तने से लगभग डेढ़ फीट जगह छोड़कर, और जहां तक इसकी कैनोपी है वहां तक लगभग 6 से 8 इंच गहरी खुदाई कर देंगे। तो कम से कम ये खुदाई डेढ़ महीना रहेगी। इसे कहते हैं खोरा लगाना। अब कुछ किसान भाइयों ने ये पूछा है ताव क्या होता है। मैं एक शब्द इस्तेमाल करता हूं, ताव देना। किसान साथियों, जब हम फसल की तैयारी करते हैं उस फसल की तैयारी पर हम पानी बंद कर देते हैं। जैसे अभी मैंने बताया कि जनवरी से आपको पानी बंद कर देना है, तो जनवरी से लेकर जब तक हम कटिंग करेंगे हम पानी बंद रखेंगे, और जैसे ही कटिंग करेंगे उसके तुरंत बाद हम उसमें खाद लगाकर पानी दे देंगे। तो ये जो समय हुआ इसे कहते हैं ताव देना, यानी पौधे को ये बता देना कि हम आपसे फसल लेने की तैयारी कर रहे हैं एक से दो महीने के बाद में, इसलिए हम आपकी जड़ें काट रहे हैं, आप अपना ध्यान स्वयं रखिए। जो ये ताव शब्द है ये आया है क्रॉप रेगुलेशन से, यानी बाहर नियंत्रण से, कि जब हम एक फसल को रोककर दूसरी फसल को करते हैं, अधिकतर जब ताव देते हैं, लेकिन हम हर बार ये जड़ें काटने से पहले जो पानी रोकते हैं उसे भी हम ताव कहते हैं। मुझे आशा है कि आपको ताव शब्द का समझ आ गया होगा। जैसे ही हम पानी बंद करने की जो क्रिया होती है उसको हम ताव कहते हैं, लेकिन पानी बंद करते ही जब तक ज़मीन थोड़ी गीली हो उसमें खोरा अवश्य लगाएं, प्रत्येक वर्ष लगाएं। आपने यहाँ पर एक बात का ध्यान दिया होगा कि जो मैंने बताया था कि इसमें खाद लगाकर पानी देना है। कटिंग करिए, कटिंग के बाद उसमें खाद लगाइए और खाद लगाकर तुरंत पानी दीजिए। ये कार्य बहुत जल्दी करने हैं आपको। अगर आपका बाग बहुत बड़ा है तो जितना कटिंग होता रहे उसमें खाद लगाते रहिए और पानी देते रहिए, अगर बहुत बड़ा एरिया है। अगर आपका दो तीन चार एकड़ का है तो आप एक बार में भी कर सकते हैं। पौधे इस समय दो वर्ष के हैं और आप बरसात की फसल ले रहे हैं तो अभी आपको कटिंग नहीं करनी है। आपको जनवरी माह में ताव लगाना है खोरा लगाना है और 15 फरवरी के आसपास यानी 7 फरवरी से लेके अगर आप 20 फरवरी तक भी कटिंग कर देते हैं तो कटिंग करिए और खाद लगाकर पानी दीजिए, आपके बहुत फ्लावर आएंगे। अब आते हैं दूसरे किस्से पर। अगर आपको सर्दियों की फसल लेनी है तो किसान साथियों आपको क्या करना है कि आपको पानी बंद यानी ताव का काम शुरू करना है फरवरी से। जनवरी में अपने बगीचे में साफ सफाई कर दीजिए और पहली फरवरी से पानी बंद कर दीजिए। खोरा लगाइए और पानी बंद कर दीजिए। आपको ये पानी बंद रखना है फरवरी, मार्च और अप्रैल में, तीन माह में। अगर आपने फरवरी में पानी दे दिया तो मार्च आते आते एकदम से उसमें कल्ले आ जाएंगे। इसलिए फरवरी के शुरू में ही उसमें खोरा अवश्य लगाएं और पानी बिल्कुल बंद कर दें। अब हम इस पौधे की कटिंग 25 अप्रैल से लेकर और 15 जून के बीच अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग समय पर करेंगे। जैसे उत्तर भारत में जो मेरा प्रयोग है, आप 25 अप्रैल के बाद 15 मई तक आराम से कटिंग करिए। जो पश्चिम भारत है जहाँ पर गर्मी अधिक पड़ती है, थोड़ा बारिश देर से होती है, वो 10 मई या 15 मई के बाद भी कर सकते हैं। इस प्रकार आपको उस समय कटिंग करनी है, लेकिन यहाँ ये बात का ध्यान रखना है कि जब आप अगर मई में कटिंग कर रहे हैं यानी सर्दियों की फसल ले रहे हैं तो पानी के साथ खाद नहीं देना है। खाद हमें तब देना है जब एक बरसात हो जाए और ज़मीन में नमी बन आए, क्योंकि खाद गर्म होता है, उससे पौधों को नुकसान हो सकता है। मैंने पिछले साल इस बाग में खाद दे दिया था, जब कटिंग करने के तुरंत बाद खाद दे दिया था और उस टाइम गर्मी बहुत थी, मई का पहला हफ्ता था और मेरे पौधों में मैंने फ्लड से पानी दिया और पानी देकर जो तीन चार दिन के अंदर अंदर इसमें इतना भयंकर विल्ट आया कि 60 में से 40 पौधों को मैं नहीं बचा चुका। तो ये बहुत ध्यान रखना। साथियों, जिन भाइयों के इस समय दो वर्ष या सवा दो वर्ष के पौधे हैं और वो पहली बार फसल लेना चाह रहे हैं, तो उनके लिए ये बात बड़ी क्लियर हो गई होगी और उन्हें पता चल गया होगा कि अब आपको अगले वर्ष क्या करना है और उनकी कटिंग कब करनी है। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप कौन सी फसल ले रहे हैं। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। जाने से पहले एक बार फिर बताना चाहता हूँ, जो भाई जैविक बागवानी में इंटरेस्ट रखते हैं वो जैविक बागवानी सीरीज का क्या तैयारी करें भाग दो, जिसमें हम बायो एजेंट के बारे में बताएंगे, उसे देखना न भूलें। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।